तो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आप को कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी, इमकार 2.5 टैबलेट केल्शियम चैनल ब्लॉकर्स के नाम से जानी जाने वाली दवाउं की श्रेनी से संबंध रखता है, इसका उपयोग उच्छ रख्चाप, उच्छ रख्चाप के इ इमकार 2.5 टैबलेट अकेले या अन्य दवाओं के साथ निर्धारित किया जा सकता है, खुराक इस बात पर निर्भर करता है, कि आप इसे किसलिए ले रहे हैं, और आपकी स्थिती की गंभीरता क्या है, आप इसे दिन के किसी भी समय, भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं, लेकिन हर दिन लगभग एक ही समय पर इसे लेना सबसे अच्छा है, आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए, जब तक यह आपके लिए निर्धारित है, यदि आप अच्छा महसूस करते हैं, तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें, क्यूंकि उच्छ रक चाप को नियंतरत करने में मदद मिलेगी, सबसे आम दुश प्रभावों में सिरदर्द, ठकान, मतली, पेट दर्द और नींद ना आना शामिल हैं, अपने चिकित्सक से परामर्ष करें, यदि इन में से कोई भी दुश प्रभाव आपको परेशान करता है, या दूर नहीं होता है, वे दुश प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकते हैं, इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवक, हरदय या गुर्दे की कोई समस्या है, गरभवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहल सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको नियमित रूप से अपने रक्चाप की जांच करवानी चाहिए, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद